महराष्टाला आणि महराष्टा तिल माजय बंदुभगी निना माजय कोटी-खोटी वंदन आज हादी के अम्रत महोसव में चत्रपति सिवाजी महराज का राज्याविशेग दिवस हम सभी के लिए नई चेतना नई उर्जा लेकर आया है मैं आप सभी को शुपकामनाई देता हूँ चत्रपति सिवाजी महराज का राज्याविशेग साड़े तीन सो साल पहले के उस कालखन का एक अद्भूत और विशिष्ट अध्याय है इतिहास के उस अध्याय से निकली स्वराज, सूशासन और सम्रुद्धि की महान गाताएं हमें आज भी प्रेरित करती हैं राश्ट्र कल्याण और लोक कल्याण उनकी साथन ववस्ता के मूल तत्व रहें मैं चत्रपति सिवाजी महराज के चरणों में कोटी-कोटी नमन करता हूँ आज स्वराज की पहली राजधानी राइगड किले के प्रांगण में शांदार आयोजन किया गया है पूरे महराष्ट में आज का दिन महोत्सव के रुप में मनाया जा रहा है पूरे साल भर इस तरह के आयोजन पूरे महराष्ट में होंगे इसके लिए मैं महराश्ट सरकार को भी शुबकामनाय देता हूँ साथियों आज से साड़े तिन सो वर्ष पुर्व जब छत्रपती सिवाजी महराज का राज्जापिशेक हुआ था तो उसमें स्वराज की ललकार और राश्ट्रियता की जैजैकार समाहित थी उन्होंने हमेशा भारत की एकता और अखंडता को सर्वो पर ही रखा था आज एक भारत स्वरेश्ट भारत के वीजन में छत्रपती सिवाजी महराज के विचारों का ही प्रतिविम देखा जार सकता है साथियों इतिहास के नायकों से लेकर आज के दोर में नेत्रुतों पर रिसर्ट करने वाले मैनेजमेंट गुरुव तक हर युग में किसी भी लीडर का सबसे बड़ा दाई तो होता है कि वो अपने देशवाजियों को मुटिवेटेड और कंफिडेंट रखे आप छत्रपती सिवाजी महराज के समाएं देश की परिस्तित्यों के करपना कर सकते हैं सेकड़ों वर्षों की गुलामी और आक्रमणों ने देश वाज़ियों से उनका आत्मिश्वाथ छिल लिया था आक्रमण कारियों के शोशन और गरीविदें समाज को कमजोर बना दिया था हमारे सांस्कृति केंद्रों पर हमला करके लोगों का मनोबल तोड़ने की कोशिश की गई ऐसे समाई में लोगों में आत्म विश्वाथ जगाना एक कठीन कारिय था लेकिन छत्रपती सिवाजी महाराज ने ना सिर्फ आक्रमण कारियों का मुकामला किया बलकि जन मानस में ये विश्वाथ भी पैदा किया कि स्वयम का राज संभव है उन्होंने गुलामी की मानसिक्ता को खत्म कर लोगों को राष्ट्र निर्मान के लिए प्रेरित किया साथ्यों हमने ये भी देखा है कि इतिहास में कई ऐसे सासक हुए जो अपनी सैन्य ताकत के लिए जाने जाते हैं लेकिन उनकी प्रशासनिक छमता कमजोर थी इसी तरह ऐसे भी कई शासक हुए जो अपनी बहतरीन सासन व्यवस्ता के लिए जाने गए लेकिन उनका सैन्य नेत्रुत्वा कमजोर था लेकिन छत्रपती सिवाजी महारात का व्यक्तित्वत भुत्वा उन्होंने स्वराज की भी स्थापना की और सुराज को भी साकार किया वो अपने शावरिय के लिए भी जाने जाते हैं और सुशाशन के लिए भी बहुत छोटी उम्र में उन्होंने कीलों को जीत कर और शत्रों को हरा कर अपने शैन्य नेत्रुत्व का परिशे दे दिया दूसरी तरफ एक राजा के तोर पर लोग प्रशाशन में सुधारों को लागू करके उन्होंने सुशाशन का तरीका भी बताया एक तरफ उन्होंने आक्रमन कारियों से अपने राज्य और संस्कृति की रक्षा की तो दूसरी तरफ उन्होंने राष्ट निर्मार का व्यापक वीजन भी सामने रखा अपने वीजन की वजह से ही वो इतिहास के दूसरे नायकों से एकदम अलग है उन्होंने शासन का लोग कल्यान करी चरित्र लोगों के सामने रखा और उन्हें आत्मसम्मान के साथ जीने का भरोसा दिया इसके साथ ही चत्रपति सिवाजी महाराज ने स्वराच, धर्म, संस्कृति और दरोहरों को ठेश पहुचाने की कोशिश करने वालों को भी संकेत दिया इससे जन जन में द्रड विश्वास पदा हुआ, आत्मन निर्भरता की भावना का संचार हुआ और राष्ट का सम्मान बढ़ा किसान कल्यान हो, महिला ससक्ति करन हो, शासन प्रशासन तक सामान्य मान्वी की पहुच आसान बनाना हो उनके कारिय, उनकी शासन प्रणाली और उनकी नीतियां आज भी उतनी ही प्रासंगीख है साथियों, छत्रपती सिवाजी महराज के व्यक्तित्व के इतने पहलू है कि किसी ना किसी रूप में उनका जीवन हमें अवश्य प्रभावित करता है उन्होंने भारत के सामुर्थ को पहचान कर, जिस तरह नव सेना का विस्तार किया अपना प्रभन कौसल दिखाया, वो आज भी सब को प्रेणा देता है उनके बनाए जलदूर्ग, समंदर के बीश में, तेज लहरों और ज्वार भाटा के थपेडे सहने के बावजूद, आज भी शान से खड़े हैं उन्हें समुद्र के किनारों से लेकर पहड़ों तक कीले बनवाए और अपने राज्य का विस्तार किया उस काल में उन्होंने जलब प्रभंदन वाटर मेनेजमेंट से जोड़ी जो व्यवस्ताएं खड़ी की थी वो विशसंग्यों को हैरत में डाल देती है यह हमारी सरकार का सोभाग्य है कि छत्रपती सिवाजी महराज से प्रेणा लेकर पिछले वर्ष भारत ने गुलामी के एक निशान से नव सेना को मुक्ति दे जी भारतिय नव सेना के ध्वज पर अंग्रेजी शासन की पहचान को हटा कर सिवाजी महराज से प्रेणी उनकी राज मुद्रा को जगह दी गई है अब यही ध्वज नए भारत की आन बान शान बनकर समंदर और आसमान में लहरा रहा है साथियों छत्रपती सिवाजी महराज की बीता, विचारधारा और न्याय प्रियता ने कई-कई पीडियों को प्रेरित किया है उनकी सहसिक कार्यशैली, सामरिक कौशल और सांतिपुन राजनितिक प्रणाली आज भी हमारे लिए प्रेणा अफ्षर होता है हमें इस बात का गर्व है कि दुनिया के कई देशों में आज भी छत्रपती सिवाजी महराज की नीतियों की चर्चा होती है और उस पर रिसर्च होती है एक मेने पहरे ही मौरिशस्थ में छत्रपती सिवाजी महराज के प्रतिमा स्थापित की गई आजाजी के अम्रित काल में छत्रपती सिवाजी महराज के राज्या विशेक के तिन सो पतास साल पूरे हुडे ये अपने आप में एक प्रेणादाई अवसर है इतने वर्ष बाद भी उनके द्वारा स्थापित किये गए मुल्य हमें आगे बढ़ने का मार्ग दिखा रहे हैं इनी मुल्यों के आधार पर हमें अम्रित काल की पचीस वर्षों की यात्रा पूरी करनी है ये यात्रा होगी चत्रपती सिवाजी महाराज के सपनों का भारत बना लेकी ये यात्रा होगी स्वराज सुसासान दौरात मंदर बरता की ये यात्रा होगी विक्सित भारत की पुना एक दा आपल्या सर्वाना तिन सो पचास व्या सिवराज्या विशेक सोल्या निमित्ना खूप खूप सुभेच्छा जाए हिन भारत माता की जाए